चलिए गोस्तों स्टार्ट करते हैं उत्तों के नुभी नितियास डॉक्टर येस्वन सिहां कठोच के अकूडिंग इसका जो पहला पॉइंट है जैकरती सहां से लोगे स्टार्ट करेंगे यह हमारे ऑफ-लाइन का एक पॉइंट शूटर कया था और यह से लोग आगे बढ़ सकते हैं ललित साहा 1772 में भेटवाल के शाषक दोने थे ठीक उसी समय को ना के ततकारी जो शाषक थे वो देप्चंद थे इदिनासकारों ने देप्चंद को गुंगा शाषक आदे नहीं से समुधित किया है जब देप्चंद को ना के शाषक थे तो उनके स्वतेले भाई लुहुंचंद रुंतेला ने उनको पत्से हटा दिया और सुम को कुंगा का शाषक गुसित कर दिया जिससे कुंगा राजदरबार नराज हो गिया था और उनके मुंतियों ने भी लुहुंचंद का साथ नहीं था इसी के कारण 1779 में हर्च दिम जोसी करणवाल के रास दर में आता है और नलिट सहा को कुंगों पर आपने करने का जिम देता है नहीं सब हर्च दिम जोसी के इस प्रस्ताव को स्विकार कर लेते हैं और 1779 में कड़वाल के सैना को कर देती है तो गड़वाल और कुंगों के सैना के बीच में जो युद्ध हुआ था वो बगवाली स्थान पर हुआ था और इस युद्ध में गड़वाली शैना को बज़ए प्राप्त हुई थे इस प्रकार लेलिट सहा ने कुंगों पर बज़ए प्राप्त कर ली थी और अपने छोटे पुत्र पर जोन सहा को कुंगों के राजगर्दी पर गड़ा कर जब वापिस पुत्र जयकर्ति सहा राजगिद्धी पर विराजमन हुए थे आगे जयकर्ति सहा से व्लूग आगे बढ़ाते हैं दोस्तों मैंने इसमें जो अंडर लाइन कर रखे हैं जो लाइन है वहां से प्रस्म बन सकते हैं वाजय लेलिट सहा के वादी क्यूठल से उत्पन जयकर् इनके समकाली में कभी चित्रकार वनाराम ने गड़राजबन्स कावे में उनके राज़काल में जोकिर्ति सहा के विरिदु सड्य उत्र का विस्तित वर्णिंग दिया है दिखें दोस्तों आप लोग जानते हैं कि 1780 में जब जोकिर्ति सहा गड़वाल की राजगिद्धी पर बिराजमान हुए थी तो थ्यासकार बताते हैं कि कैसे उनके खेलाप विवन सड्य उत्र रचे गए थे कि कैसे उनको राजगिद्धी से हटा भी जाए आगे बढ़ता हैं जैसी कि सोन्ट कृति सहा तथा उनके सोनते लिए गड़ता वियानि कि वहाई प्रद्युवन स सहा के पारिस पर एकसा मंद अच्छे नहीं थे लिए राजगिद्धी के इस दो भार पर प्रद्युवन सहा ने सर ब्रतम लेवल गर नोटा और उसके बाद सिन लेवर पर आक्रवन किया ज्यासकारों के अनुसार आकरवन 1780 में हुआ था देखें दोस्तों यहां पर यह प पारशनू बन सकता हैं आगे दोस्तों जैकरती सहा के आगर मन के समय में तरोपर नोटेरों का अगर मों उता रहता देखिए दोस्तों आप लोगों जानते होंगी आप लोगोंемся क्या पता हो जाए कि फते पती सहा के समय में ए dragonsعتरे में अमने देखें स्कारण भी इंसकार बताते हैं कि जिस कारण भी धरदुन को धरदुन दाम दीया गिया था तो कुछ ऐसा कहानी बनती है कि वोई लातार धरदुन पर सिक्कों का आख्रोन ही होता रहता था चलिया आए बुसरत प्रश्मियां पर मद्दूसरे विलाई में 1783 में डूर्ण पर सिक छापा इतना प्रबल था कि वियंस के अनुसार महरा जानी समझोती में गड़वाल पर लोड़ पार्टन करने का वचल लेकर सिक सर्दारों को 4000 रुपे वार सिक कर देना स्विकार के लिया था देखे दोस्तों यहां पर यह प्रशनु मन सकता है कि बूर्ण पर सिक छापा कब हुआ था तो 1783 में हुआ था यह प्रशनु में यह कैसे सी के आगे आने वाले पर शौब दिखा जा सकता है नेक्स्ट दोस्तों जो बूर्ण पर निरंतर आकरवन और लोड़ पार्ड हो रही थी तो राजय किरती सहा ने मौना राम के प्रामर् प्रस्थान करता है और सिंद्गर के समीब कपरोली के लिद्ध में जवत प्रकास के सैनाओं के बारा पर्दमन सहा प्राकरू सहा था बिजे राम को प्राजय प्राप्ति हुई थी है देखे देखे दोस्तों इसमें जो स्लाइड आपके सामने इसमें तो बहुती कम सब्द इसमें इस बात को लिखा रहे ताकि हमारे वीडियों जोगर नम भी ना बने इसलिए मैं आपको अपने आप इन बातों को समझने चाह रहा हूं जैसे कि आप पहने लाइन देख रहे हैं कि जब दो पर्दमन तर आकरमन और रोपट हो रही थी तो कृति सहा ने इन लगातर आप रुमन से बचने के लिए अपने निश्वसम्नी एक अधिकारी थी इनके धिन्यवाब जिनका डाम था उनको रामनाराम के प्रामन सीपरसु स्मुर की तदकानी जो शास सकत थे जगत प्रकास के पास सहितार तो दीज़ा था जगत प्रकास में भी जगते सहाकी नाओं का जुविद्ध प्रजमन सहा प्रांकरम सहा तथा विजय राव इसे होता है देखें ये प्रशन बन सकता है दोस्तों कि कपरोली का उद्ध कब हुआ था और किन-किन के बीच में हुआ था जैसे कि आप लोगों को पता है कि ये कैसे से के आदद है कि ये नई-ने फैक पूशता है तो संभवता हो सकता है कि इस प्रकार की प्रशन पुछे जा सकते हैं कपरोली की विद्ध करने जाएगा काफिय में मिलता है नाली देवन लेख ये एक लेख है इसका अनुसार कपरोली के विद्ध सितंबर 1775 को होगा था तो इस पॉइंट को आप नट करने ज लिए और कुछ समय तक गड़वार राजे में सांधी बनी रहे हैं प्रमतिया सांधी अधे दिनों तक नहीं रही गड़वार के लिए मंत्रियों के गुप्त सुझना पाकर 1775 में हर्सदीव जोसी के मित्रतों में कुमावनी सेहना को लेकर प्रद्विमन सहाल ये पुना ग अधिकार के लिए कहा जाता है कि इस आकरोन में देवलगर्द तसिन्नेगर को जो भीजर नहीं पाड़ हुई थी यहां भी दंसलीला इतियास में जोशाडी कांट के नाम से कुख्याता है लिए इस तो यह भी महत्तबू पॉइंट है कभीने के में जोशाडी कांट की गड तो तो तुम्हें दोल पर दूसरा प्मुला अकर्बन हुआ था दोस्व मेजे लगता है कि लाइन पहुती जादा मुरतोपुन है यहां अकर्मन किर्दी सहा के सासनकाल के अंट में हुआ था मुरतोपुन आगे दिखिके जैकर्दी सहा के हरदे में सहाइसती तो अवे गय अब दोस्तों यह जो पॉइंट हमें पढ़े हैं जो भी स्लाइड थी आप लोगों की इसमें जो पॉइंट मैंने तिर्शे कर रहे है या जिन पंगतियों को मैंने तिर्शा किया वह सब्सक्राइड दोस्तों अभी तक जो भी जो स्लाइड आप लोगों ने देखी तो इन पर आधारित प्राश्णी क्या बन सकते हैं यह है देखें संबंदी तथियों से संब्धित प्र सब्सक्राइड दोस्तों बहुत नहीं प्राश्णी है आप लोग जानते हैं कि ललिट सहा और जाक्रती सहा कि आपस में नहीं बनती थी और प्रदुम्द सहा ने जब देवल गेड़ों श्क्राइड प्रथम आक्रमन किया था तो 1780 में किया था किस वरस दौन पर सिक छाप पड़ा था 1783 में हुआ था दूसरा प्रशने का युद्ध किस किस में हुआ था तो सिर्मुर के शासक जगत प्रकास प्रदुमंत सहा प्राकरुश सहा तता भीजे राम के बीच में हुआ था आपने सलाइड को यह वीडियो को रप्धिट करके उतको नेडियों से पढ़ स कि इन नितראतों में परजमन साहानी दोवाल पर जो अकरवन किया था, वहीं घटबा नाम प्र केgovern अब लास्ट वे में कुछ बात आप लोगों से कहना चाहूंगा कि देखिए दोस्तों, UKSSC की आहदत है, यह फैक्चुल को जाना पूझता है, और नहीं नहीं फैक्ट लिंक करके आता है, जोसे कि लास्ट वे फोरेश्ट गार्ड का पेपर हुआता है, उसमें 16 अगले के बा सब्सक्राइब को बदाए जाए, और मुझे असल लगता है कि यह जितने भी बेडियो मैंने अभी तक भूआ ही है, आज की यह वरी जो बेड़ी का इस स्वम्मदित जो नहीं हत्तों पूरू प्रस्ण हो सकते हैं, यह हो सकते हैं, तो दुनिया मत.